हाई दिस इस मनीशा सिंग फ्रेंट्स मेरा जो पुराना यूटूब चैनल था मनीशा सिंग जॉब अपडेट वो चैनल कल रात को अचानक डिलीट कर दिया गया है यूटूब की तरब से पर्मानेंटली आज से हम इस न्यूटूब चैनल पर जॉब अपडेट की वीडियो के बारे में डिसकस करने वाले हैं तो फ्रेंट्स आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ डिफेंस स्टाफ सर्विसेज की रिकूट्मेंट की रिगार्डिंग कम्प्लीट डिटेल वीडियो तो चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं डिफेंस सर्विसेज स्टाफ कॉलेज वेलिंग्टन में आफलाइन रिकूट्मेंट आई है मतलब कि आफलाइन फॉर्म अपलाई होगा टोटल पोस्ट की अगर बात करें फ्रेंट्स तो इसमें आपका 44 टोटल सीट्स पे टोटल सीट्स आपका 44 रखा गया है इंपोर्टन डेट्स की बात करें तो 2nd सेप्टेंबर सी यह आलेड़ी स्टाटेट है 23rd सेप्टेंबर 2023 इसका लास्ट डेट है मतलब कि यह started है इसका मतलब यह नहीं कि online apply हो रहा है offline apply होगा तो आपको post के medium से इसको आपको भेजना होगा apply mode रहेगा आपका offline normal post के लिए vacancy है firm की fee की बात करें तो कोई सा भी charges नहीं लिया जा रहा है age limit अगर देखेंगे कि कब से calculate होगा तो as on 23rd September 2023 calculate किया जाएगा relaxation मिलता है OBC को 3 years का and SCST को 5 years का तो आईए friends हम लोग post name age and salary हम लोग जान लेते हैं first आपका जो post है MTS का उसके लिए आपको 18 to 25 years age का limit रखा गया level 1 का salary मिलता है 18,000 rupees to 56,900 rupees technical attendant के लिए भी same 18 to 25 years age limit है salary 18,000 rupees to 56,900 rupees पर मन्त का रहते हैं secondary आप देखो तो सुखनी, कुक, फायर मैन, सीवीलियन, मोटर ड्राइवर, OG and LDC गयाने की lower division color की है सब के लिए आपका 18 to 27 years मतलब minimum 18 साल होना चाहिए maximum 27 साल age limit रखा गया है level 2 का इन सब post के लिए salary मिलेगा आपको 19,900 rupees पर मन्त से लेके 63,200 rupees पर मन्त की salary रखी जाती है stenographer की post के लिए age limit सेम है 18 to 27 years level 4 का salary मिलेगा 25,500 rupees to 81,000 पर मन्त की salary आपकी रहने वाली है qualification की अगर मैं बात करूं तो qualification में post wise vary करता है 10th, 12th and equivalent post के लिए आपका यह है आप notification में clearly qualification को देखे post wise आप किस post के लिए apply करना चाहते हो MTS के लिए simply 10th pass out होना चाहिए steno के लिए 12th pass के साथ skill test जो होता है उसके लिए आपको typing and short hand आना चाहिए LDC के लिए 12th pass तो सबका में एक proper दिया गया notification में तो आप वहाँ देख सकते हो selection process के अगर बात करूं तो major 2 stage पे dependable रहने वाला है first of all written exam होगा उसके बाद होते है आपका physical and skill test मतलब कि जिन post के लिए physical है तो उसके लिए physical लिया जाएगा और इस stenographer की post जैसे तो उसके लिए आपका skill test होगा fireman वगेरा के लिए physical होगा तो आएए exam की pattern explain कर देती हूँ वैसे तो फिंस notification में कोई pattern अभी explain नहीं किया गया clear नहीं किया गया बट आपका paper का language English and Hindi दोनों language में रहेगा subject में बता देती हूँ आपको reasoning होगा math होगा general English, general awareness and trade related आप करेगा तो अगर किसी trade wise आपका है तो trade से पूछेगा और अगर simply MTS होगे रहा कर दोगे reasoning, math, general English and general awareness से question पूछने वाला है रही बात job की location की friends तो आपका job location रहने वाला है वेलिंटन में Tamil Nadu के अंदर इसका vacancy आया है तो आपका job location Tamil Nadu में रहने वाल है आईए इसकी regarding my required documents बता देती हूँ कि आपको क्या-क्या documents पोस्ट करना है 10th के marksit and certificate चाहिए होगा, 12th का marksit and certificate लगेगा, cast certificate भी चाहिए होगा domicile यानि कि आपका आवासिये चाहिए, जाती पर्मान पत्र चाहिए, आधार card होना चाहिए और अगर driver की post के लिए आप firm fill कर रहे हो तो आपको deal यानि driving license का होना एकदम compulsory है experience भी अगर आपके पास कोई सा experience है तो आप उसका certificate भी भेज सकते हो इसमें सबसे important बात यह है कि सब पर न सेल्फ अटेस्टेड करके ही आपको डाक करना है 22 रुपे का जो डाक टिकट आता है वो लगाना है अब आप सोच रहे होंगे कि इसका form कहां मिलेगा तो friends इसका form आपको मिलेगा मेरे telegram चनल पर जी हाँ वहाँ पर मैंने इसका notification साथ ही साथ उसमें आपको form भी डाल के post कर दूँगी आप वहाँ जाके डाउनलोड कर लेना सारा कुछ उस पर दिया रहता है आप अच्छे से form भढ़के और तमिलनादू में आपको यह post करना है और इस स्पीड पोस्ट मत करना फ्रेंट्स नॉर्मल डाक से भेजोगे तभी वहाँ पर रिसीब हो पाएगा और अगर समझने में थोड़ी से भी दिक्कात आ रही हो तो कमेंट सेक्षन में आके पूछो फ्रेंड्स अधर्वाइस मेरे टेलीग्राम चैनल, इंस्टाग्राम और फेस्बुक पेज सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगा तो वहाँ पे जाके और फॉलो कर लो और फ्रेंड्स पता नहीं किस रीजन से मेरा यूट्यूब चैनल डिलीट हो गया तो अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करना चाहते हो तो अपने जादा से जादा फ्रेंड्स के साथ मेरी वीडियो को सेर करो ताकि मैं फिर से जो मेरा सब कुछ खतम हो चुका है फिर से स्टार्ट न्यू करी हूँ तो मुझे अच्छे खासे सब्सक्राइबर मिल जाए वीडियो मेरी रन करें तो आप लोग प्लीज सपोर्ट कर दो और अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना और फ्रेंड्स मिलूंगे फिर से किसी फ्रेस गवर्मेंट जॉब की अपडेट के साथ तिल दिन स्टे ट्यून बाबाई टेक कियर